दोस्तों कि आपने कभी ये सोचा है कि आखिर महाभारत को अपने दिवी द्रिष्टी से देख कर धिरतराष्ट को पूरी लाईव महाभारत दिखाने वाले संजय आखिर महाभारत खतम होते ही कहां चले गए? आखिर उनके गायब होने के पीछी का क्या कारण था और शास्त्रों में उनके अचानक से नाद दिखने के पीछी का उलेक क्यों नहीं मिलता? संजय जोकि महाभारत के एक रहसमिक किरदार थे जिनको टेलिपधी कम्मिनिकेशन में पारंगत हासिल थे संजय महरशी वेदव्यास के शिश्य थे संजय भले ही जाती से बुनकर थे लेकिन उनके ज्ञान का कोई सानी नहीं था संजय स्रीकृष्ण के भक्त भी थे संजय धिरतराष्ट की सभा में सलाकार और धिरतराष्ट के बेहत करीबी भी थे ये कलोते ऐसे वेक्ती थे जिन्होंने अपने दिव धिरिष्टी से महाभारत युद्ध को साक्षात देखा था और उसका विस्तरत वर्णन करके धिरतराष्ट को सुनाया भी था कुरुक्षेत्र के रण में जो जो भी हुआ वो संजय की दिष्टी से नहीं छुप सका महाभारत गरंद के अनुसार संजय सभाव से विनम्र होने के साथ साथ अत्यन धार्मिक भी थे माना जाता है कि धिरतराष्ट ने महाभारत युद्ध को टालने के लिए पांडवों के पास संजय को ही भेजा था इसका सरल कारण ये था कि संजय पांडवों के प्रती सहनभूती रखते थे संजे के प्रयाशों के बारे में भी महाभरत ग्रंत में उल्लेक मिलता है ग्रंत में वर्निज जानकारी के उनसार संजे ने महाभरत युद्ध को टालने के लिए धृतराष्ट और उनके सभी पुत्रों को समझाने का अथक प्रयाश क्या था यहां तक कि उन्होंने धृतराष्ट के पुत्रों द्वारा हो रहे अधर्म की खिलाफ करेव वचन भी गहे थे जब पांडब जुए में हार कर 13 साल के लिए वनवास में गये तो संजे ने धृतराष्ट को चेतावने दी थी कि हे राजन कुरुव वन्ष का समुन नाश तो पक्का है लेकिन साथ में निरही प्रजा भी नाहक मारी जाएगी हाला कि धृतराष्ट उनकी सपष्ट वाधिता पर अकसर गुसा भी हो जाते थे हाला कि कौरुव वन्ष का विनाश निश्चित था तो कौरुव पुत्रों पर संजे दोराष्ट समझा जाने का भी कोई असर नहीं परा बहरहाल जब युद्ध आरंभ होने वाला था तम महरसी वेद व्यास जी ने संजे को दिवी दृष्टी प्रदान की थी इस लिहाजे से संजे को देश का सबसे पहला और प्राचिन कमेंटेटर भी माना जाता है महरसी व्यास की दिवी दिवी दृष्टी भी नश्ट हो गई थी स्रीकिष्णी का विराड सरोप जो केवल अर्जुन को ही दिखाई दे रहा था संजे ने भी उसे दिवी दृष्टी से देखा था कहते हैं कि महाभरत युद्ध के बाद कई सालों तक संजे युदिष्टी के राजी में ही रहे थे और युदिष्टी का मार्ग दर्शन करते थे इसके बाद वे धृतराष्ट, गांधारी और पांडव माता कुंती के साथ सन्यास में जले गए मानिता है कि धृतराष्ट के मृत्व के बाद संजे ने हिमाले पर निवास किया था उसके बाद उनका क्या हुआ हिमाले में उन्होंने कितना वक्त बिताया उनकी मिर्तिव कहां हुई इसके बारे में कहीं भी कोई सटीक जानकारी उपलब नहीं है दोस्तो आपका क्या कहना है इसके बारे में हमें कमेंट बॉक्स के माधिम से जरूर लिखेगा मैं हूँ आपका दोस्त परदी जल्दी मिलता हूँ आप सभी की साथ एक नए वीडियो के माधिम से तब तके लिए अपना खयार रखेगा